जय सिया राम भक्तजनों। प्यारे भक्तों, ऐसा कौन सा मंत्र है जो सबसे सर्वश्रेष्ठ है और जिसकी महिमा को कोई गा ही नहीं सका है और ना ही कोई गा सकेगा। बड़े ध्यान से सुने और अपने जीवन में उतारें। नाम मंत्र सबसे अधिकाई, या की महिमा कही न जाई। नाम मंत्र दीक्षित जो होई, ताको मंत्र और नहीं कोई। नाम की उपमा नाम सयानी, गुप्त भेद तो है कहो बखानी। राम नाम अंशान से तीन सिद्धि प्रकटाए, सोहंग बीज सुहावनो ओंकार सुखदाय। राम नाम को कीने ध्याना, सृष्टि ध्यान हुई जात सजाना। राम नाम तज अंते ध्यावे, सपने सो सुख सुगत न पावे। प्यारे भक्तों, बड़े ध्यान से सुनना, बहुत ही गजब की बात है, जल्दी से सुनने को नहीं मिलेगी। नाम वह मंत्र है जो सबसे अधिक शक्तिशाली है, इससे अधिक शक्तिशाली न कोई था, न है, न होगा। और जिसकी महिमा न कोई पहले गा सका है, न कोई गाएगा और न कोई गा सकता है। नाम मंत्र की दीक्षा जिसको मिल गई है उसको किसी और मंत्र की जरूरत नहीं है, क्योंकि उससे बढ़कर कोई न था, न है, न होगा। नाम की उपमा इतनी अधिक है कि उसके बारे में बताया नहीं जा सकता है, और वो गुप्त से भी गुप्त है, उसका बखान कोई नहीं कर सकता है, वो केवल अनुभव में आता है। वो नाम आगे क्या कहा है कि राम नाम अंशा से तीनों सिद्ध, उस राम नाम के एक अंश से तीनों सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं। और वो क्या है ये भी ध्यान से समझ लें, ज़्यादा खोल करके नहीं बताएंगे। सोहंग बीज सुहावना ओंकार सुखदा है, वो सोहंग बीज है और उसके अंदर जो ना ओंकार सुख का धाम है, लेकिन ओंकार निराकार है और सोहंग साकार है। तो जो उस राम नाम का ध्यान करता है, सृष्टि उसके अधीन हो जाती है। और राम नाम को अंत समय में जो ध्यान करता है उसको परम प्राप्ति होती है। तो प्यारे भक्तों, आप समझ गए होंगे कि वह मंत्र क्या है जो सबसे शक्तिशाली है, सबसे बढ़कर है, जिसकी महिमा को कोई गा नहीं सकता है। तो प्यारे भक्तों, हम अपने वीडियो में बहुत सारी चीज़ें आपको बताते रहते हैं, आप ध्यान से सुना करें और अपने जीवन में उतारा करें। आज के लिए सिर्फ इतना ही। जय सिया राम।